हेलो फ्रेंड्स आज हम जाने बनाने पनील बटर मसाला तो इसके लिए हमें चाहिए चाहर प्यास एक तमादर और कुछ लैसन और हारी मेर्च तो चलो स्टार्ट करते हैं पहले हम इन प्यास को छील के इनको ग्राइंड कर लेंगे और यह टमाटर भी ग्राइंड कर लेंगे तो फ्रेंड्स हमने प्यास को ग्राइंड कर लिया है यह हमारे टमाटर इसको हमने ग्राइंड कर लिया है और यह मिर्च और लैसन का पेस्ट इसको भी हमने ग्राइंड कर इजी है घर में अविलेबल होता है हल्दी आदी चम्मच गरम मसाला दो चम्मच इसको आप धाई भी कर सकते हैं और मैंने आपको बताया था कि मैं एमडेज का मसाला ही यूज करती हूँ सबजी उसे बहुत टेस्टी बनती है आदी चम्मच देगी मिर्च यह सिर्फ कलर के लिए डालना है थोड़ी सी हीन अब इसमें हम डालेंगे पानी और इसको मिक्स कर देंगे हम पहले इसलिए बनाते हैं ताकि मसाला एक दूसरे में मिक्स हो जाए और थोड़ रेस्ट करें तो बहुत अच्छी सबजी बनेगी इसकी यह देखिए यह बन गया अब हम पनीर काट लेते हैं पनीर को ऐसे काटना है यह देखिए ऐसे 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 इस शेक में पनीर को काटना है यह हमारे सारे पनीर कट चुके हैं और लास्स हो चाहिए बटर तो अब हम सबजी बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंस हम पहले कड़ाई रख लेते हैं गयास पर कड़ाई होगी गरम अब इसमें हम डालते हैं सर्जोग का तेल मस्टड ओल पर इसमें लाव रहे हैं हीम, जीरा और यह हमारा ग्राइंड किया हो प्याज यह चार प्याज मैंने ग्राइंड किया है आप ग्रेवी और थिक करना चाहते हैं तो एक दो और प्याज डाल सकते हैं प्याज बड़िए घूना जान किया हो आप का अजया हैं आप ग्राइंड को बड़िए प्याज़ख यच्डकाम प्रेंच जब तक ये प्यास सा कलर चेंज ना हो जाए तब तक हम उसे चलाते रहेंगे प्रेंच अच्छा कलर चेंज हो रहा है इसी थान के हम इसमा हरी मिल्च और लेजम का पेज़ दालेंगे इसको भी चलाते रहेंगे देखेंगे पेंच अमें कम सकम दो की मिनट से चला रहें और अब ये कलर चेंज कर रहे है अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मसाला बनाया है थोड़े पाने साथ और अब हम अच्छे से घूनेंगे हैं इसं पैम पर हम स्प्राइब अच्छे से घूनें च्छा बटर फ्रेंज में डाल दी हूं बटर एक चमच अब हम इसे चलाएंगे और अपना मसाना भूनेंगे अच्छी सब्सक्राइब अच्छी सब्सक्राइब अच्छी सब्सक्राइब इसको चलाते रहना है और अच्छी से मसाले को दिन रहा है जब यह तेल छोड़ देगा और इसका कलर थोड़ धाक हो जाएगा तब आपको पता रख जाएगा कि मसाला गुन चुका है यह देखें यह मसाले में तेल छोड़ दिया है अब इस टाइम पे हम दालेंगे इसमें टमाटर इसको भी मिला देंगे और डालेंगे इसमें नमक, सॉल्ट नमक थोड़ा कमी डालेंगे क्योंकि हमने बटर डाला है और बटर कुदी सॉल्टी होता है और इसको भी अच्छे से टमाटर को भी होने देना है यही सीम ग्रेवी हम कही सब्जों के लिए यूज कर सकते हैं अगर चाहे तो बस इसमें बटर नहीं डालेंगे तो भी वह एक अच्छी ग्रेवी बनेगी बटी एक पनीर बटर मसाला है इसके हमने इसमें बटर डाला है अब इसको भी कम से कम 2-3 मिनट तक चलाते रहेंगे ताकि टमाटर हो जाए फैंस देखे इसमें की तेल जोड़ना शुरू कर गया कितनी अच्छी ग्रेवी बन रही है वाव अब जब टमाटर भी इसमें घुन चुका है मसाले में और प्याज में इसमें हम डालेंगे अब इकटे हो पनीर और इसको भी इसमें मिला देंगे बहुत ही इजी रेसिपी है बहुत कम टाइम में बन जाती है और सबसे बड़ी बात बहुत टेस्टी होती है इक पनी बटर मसाला की सब्जी तो हम इसको पनी में भी कम सकम एक मिनट तक चलाते रहें तो ब्रेंस अब ये पनीर के साथ भी अच्छे से मिल चुका है अब हम इसमें डालेंगे पानी पानी में बहुत थोड़ा ही डालागी या आपको जितना चाहिए आपको इतना पानी इसमें डाल सकते हैं इसको मैंने तेज आज पी बनाया है मैंने एक बार भी इसमें आज को कम नहीं किया है तेज आज पी बनी है और बहुत टेस्टी भी बनेगी अब इसको हम सब्जी को धब के रख देते हैं पेज आज पी जैसी इसमें बॉल आएगा हम इसकी आज कम कर देंगे तो अब हम अपनी सब्जी को देख लेते हैं कि इसमें बॉल आ गया इसमें इसमें थोड़ा चला देते हैं बटब इसमें अच्छे से बॉल नहीं है, इसको अच्छे से बॉल होने ज़ते हैं, बसे तो बाल आ चुका है, पर थोड़ा और, इसमें बॉल अच्छे से आ रहा है, ये रिखिए, अब इसको हम कम आज को पांच मिनट तक पकने लिए, आज मने कम कर दिये, अब हम अपने कब भी देख लेते हैं, सब्सक्री बनके तयार, बट जारा मिला है, हाँ, सब्सक्री बनके तयार हो गई है, अब इसको हम पांच मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे, और प्लेटिंग करेंगे, सब्सक्री बनके तयार हो चुकिए है, देखें, इस अतनी देखने में टेस्टी लगड़े हैं, उसमाने में भी टेस्टी होगी, तो आप इसे बना के बड़ दरूर देखेंगा, और मुझे बताएगा कैसी बनी, थैंक यू, और बाई, ये काल भी हमने प्लेटिंग, पनीड की सब्जी, दजी, रोटी,